नमस्कार दोस्तों आज हम बनाएंगे कठेल की सब्जी हाला कि कठेल का सीजन नहीं है लेकिन मुझे मिल जया अगर आपको बिले तो आप भी बनाईए बहुत ही बढ़िया सब्जी बनती है मैंने गर्मियों के मौसम में इसके बहुत सारी बढ़ियों डाले थे जो काफी लो लोग मार्केट में काटके नहीं देते हैं कभी-कभी तो घर पे भी आप आसानी से काट सकते हैं देखिए इस तरीके से आप इसके टुकड़े कर ले जो उसका छिलका है उसे उतारने में काफी दिक्कत होती है मैलाओं को तो उसका आसान तरीका है इसको इस तरीके से टुक चुकडों में काटनेंगे एकी साइस के चुकड़े इस तोरह कर लेता है फड़ा फड़ कि सब बहुत ही बढहि साफल कर रहे हैं काफी लोग फर्माईश कर रहे थे को देखे हैं हमने गट्राइब में सब काट लिया है बहुत भड़ी है तरीके से ने काड़ा इसको अब यहां पर हमने लीए दो प्याय तीन हरी मिर्च और एक लस्वन इसको हम पीसेंगे और एक मसाला इसमें हम डालेंगे एक बढ़िया तरीके से यह है राई पीली सरसों इसको आप यूज कीजिए से बहुत अच्छा टेस्ट आता है कठेल में शादी ब्याव में जो कठेल बनता है उसमें राई का यूज बहुत करते हैं तो हमने मसाला पीस लिया यहां तेल में कड़ाई में तेल गरम हो चुका है और यहां पर हमने डाला पहले जीरा अब यहां पर डाल रहें दनिया मेथी जाना स्वड़ा सा यूज कर लेंगे कठेल को हमें पहले फ्राई करना है उन मसालों के साथ गेस को फास्ट रहने दे और और इसको फ्राई करेंगे हम यह रेड हो जाना चाहिए भुन जाना चाहिए अच्छे से तो हम धग देंगे इसको फ़रीदेर के लिए तो देखिए कठेल हमारा हो चुका है आप देख सकते हैं अच्छे से फ्राई हुआ है और फ्राई कठेल बहुत अच्छा लगता है इसका टिका भी मैं आपको कभी बना के दिखाऊंगा बहुत बढ़िया बनता है तो देखिए इस तरह से हमारा फ्राई हो चुका है अब इस Ajay में व victram you can guess को हए थोड़ी भाप में पकाएंगे इसको थोड़ा सा पानी Mm We Are a जाप है ये मसाले का सथा उसमें मसाला रग ज़ाता है थो उए यूस कर लिए इसको ड़क हमें में करें चाणि करीब दो से 30में अधनिया पाउडर देड़ चम्मच मिर्स पाउडर डेड़ चम्मच आधा किलो कटाय ले आप इतना तीका खाते हैं उतना यूज करें यह गरम मसाला यह भी करीब एक चम्मच कि अब इसको अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे पूरा तेल मसालों ने पी लिया है अभी अधिए बढ़ी है तरीके से मसाले अंदर तक घुच चुके हैं अब इसमें पानी एड़ करेंगे गिरे भी आपको जितनी चाहिए आप इस समय पानी डाल सकते हैं इसमें अभी हमने थोड़ा सा पानी एड़ किया है कि देखिए कि इतना अच्छा कलर आया है कटल में मसाले हमने कुछ ज्यादा एक्स्ट्र यूज दी कि हैं नॉर्मल मसाले और उसमें ही सब्जी बहुत बढ़िया बनती है तो हम थोड़ा पानी और एड़ कर लेंगे हमारे साब थोड़ा पानी कम था नमक एड़ कर लेंग इसका आप कभी बना के देखिए इस तरह से में बनाता हूं देखिए मसाले उसाले सब हो चुके हैं पानी में तेल भी छोड़ चुका है मसाला लेकिन कटैल अभी गला नहीं है तो इसको अम ढख देंगे करीब 1-2 मिनिट के लिए देख लेते हैं पानी अभी भी हमारा ठीक ठाक है हमें ज्यादा एड़ करने के जोगत नहीं है हमें इसको सूखा बनाना है तो अभी देखिए कटैल 90% तक गल चुका है तो इसको एक बार और ढ़क के पका देंगे 2-3 मिनिट तक स्लो गैस पर तो यहां देखिए पानी हमारा सूख चुका यहां पर गानी से लिए धनिया देने डाल देंगे हरा धनिया व्यादा आपको कैसा लागा हमें जरूब बताएए अपने दोस्तों में शेयर कीजिए पेस को फालो कर लिजे और लाइक कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में और हमें आप बताईए कमेंट में कि आपको परतंग और आपका भब दरने बाद यहां तक विडियो देखने के लिए